रोजाना ग्यान वर्दक चीज़ों को जानने के लिए आप हमार चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें नमस्कार दोस्तों जय मातादी दोस्तों राशी फलका हमारे जीवन में काफी गहरा असर पड़ता है जी हाँ राशी फलका हमारे जीवन में काफी खास थान है हर इनसान की राशी कोई ना कोई ग्रहों और नक्षत्रों पर निर्भर करती है ऐसे में ग्रहों की दशा और चाल बदलने से हर राशी वालों के जीवन में बड़े बदलाव देखने को मिलते ही है जोते शास्र के अनुसार व्यक्ति की राशी उसके चरित्र उसके वैवहार और उसके व्यक्तित्व के कई सारे गहरे रास खोलती है जैसा कि हम सभी जानते हैं कि फिलहाल अभी कार्थिक मास चल रहा है और दोस्तों कार्थिक मास पूरे नवेंबर महिने तक चलता रहेगा दोस्तों आपको बता दें कि कार्थिक मास भगवान विश्नु का सबसे प्रिये महिना होता है और इस पूरे महिने में भगवान विश्नु बेहद प्रसन रहते हैं शास्त्रों के अनुसार सभी 12 महिनों में इस महिने को बेहद ही शुब माना गया है दोस्तों बता दें कि कल से नवेंबर का नया महिना शुरू हो रहा है और नवेंबर के महिने में आपको हम बता दें ग्रहों की दशा बदलने से कुछ राश्यों के जीवन में भारी बदलाव देखे जा सकेंगे और दोस्तों सभी बार राश्यों में से ऐसी छे राशिया हैं जिनके उपर सबसे अधिक प्रभाव देखने को मिलेगा जी हाँ आपको हम बता दें कि इन राश्यों वालों की किस्मत इस नवेंबर के महिने में बदलने वाली है इन राश्यों को इस नवेंबर के महिने में बहुत कुछ नया देखने को मिलेगा रसल आपको हम बता दें कि दोस्तों नवेंबर के महिने में पांच बड़े ग्रहों की यूती बन रही है जी हाँ और दोस्तों ऐसी यूती बारा सालों के बाद बन रही है आपको बता दें कि देवगरू ब्रस्पती धनुराशी में रहने वाले हैं और तुला राशी में गरू ब्रस्पति, शुक्र, शनी और केतु की यूती धनो राशी में बन रही है तो वही सूर्य देव व्रिश्चक राशी में रहने वाली हैं। लेकर आने वाला है। बता दें कि एक नवेंबर के बाद इन राशी वाले लोगों के सभी बिगड़े हुए और रुके हुए काम बनने वाली हैं। अगर बात व्यापार की करें तो ये महिना आपको व्यापार की द्रिश्टी से बहुत अधिक लाप पहुचाएगा। आर्थिक लाप भी मिलने की संभावना है। जिसके कारण रुका हुआ धन आपके पास वापस लोटाएगा। नए रोजगार या नए कारोबार को शुरू करने के लिए इन राशी के लोगों का ये अच्छा समय है। कुल मिलाकर ये पूरा महिना इन राशी के लोगों के लिए खुशियों का भंडार लेकर आ रहा है। अब चलिए बिना देर की ये आपको हम बता दें कि आखिर ये राशिया कौन सी है। दोस्तों जिन राशी वालों की हम बात कर रहे हैं वे राशिया हैं। तुला राशी, वरिशब राशी, कन्या राशी, धनू राशी, वरिश्चक राशी और कुम्ब राशी। दोस्तों आपसे अन्रोध है कि आप कमेंट सेक्षिन में सच्चे दिल से जैमालक्षमी अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक और शेर अवश्य कर दें